सो फ्रेंड्स जैसा कि आप सभी को मालूम है, मध्य प्रदेश NHM के through CHO community health officers की पोस्ट के लिए ऑनलाइन लिखित परीक्षा आप लोगों की कंडक्ट यहाँ पे करा ली गई थी। यानी कि आप लोगों ने ऑनलाइन रिटन एग्ज़ाम आप लोगों ने यहाँ पे दे दिया था। इसमें दो अलग अलग तरीके की पोस्ट थी। आपको ये भी पता है कि इसमें CHO कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की यहाँ पे इसमें वैकेंसी थी और साथ ही साथ इसमें सीसीएच ये वाली पोस्ट भी इसमें आप पे शामिल की गई थी, यानी कि सर्टिफिकेट इन कम्युनिटी हेल्थ। और दोनों की क्वालिफिकेशन यहाँ पे अलग अलग थी, दोनों की योग्यता यहाँ पे इसमें अलग अलग थी। और आपके admit card पे भी ये मेंशन है आपने किस पोस्ट से एग्ज़ाम दिया है और जो भी आपका एप्लीकेशन फॉर्म है उसमें भी ये जानकारी यहाँ पे दर्ज है कि आपने किस पोस्ट से अपनी ऑनलाइन लिखित परीक्षा दी। और जो आपकी एग्ज़ाम की जो डेट थी, आपको मालूम है कि दो अलग अलग दिनों में MP CHO का रिक्रूटमेंट ये कंडक्ट कराया गया। या तो आप लोगों ने अपना एग्ज़ाम 29 मार्च को दिया होगा, या तो आप लोगों ने अपना एग्ज़ाम इसके अगले दिन 30 मार्च को दिया होगा। तो दो दिनों में ये परीक्षा कम्प्लीटली MP CHO की ऑनलाइन लिखित परीक्षा आप लोगों की यहाँ पे हो गई थी। और फिर देन जो है अप्रैल के पहले हफ्ते में, ठीक है, आई थिंक पहले या दूसरे हफ्ते में आप लोगों की answer key भी जारी हो गई थी। तो आप लोगों ने अपनी अपनी answer key यहाँ पे डाउनलोड भी कर ली थी। तो अप्रैल से मई निकल गया, मई से जून का मंथ निकल गया और जून से ऑलमोस्ट यहाँ पे जुलाई का मंथ भी यहाँ पे निकल गया। करीब करीब दो से तीन महीने का जो है टाइम यहाँ पे कंप्लीटली यहाँ पे यहाँ पे हो चुका है। और कोई भी अपडेट ना तो आपको result को लेकर आपको यहाँ पे दिया गया, ना ही आपको कोई अदर इन्फॉर्मेशन इसमें आपको प्रोवाइड कराई गई। दोस्तों फाइनली अपडेट यहाँ पे आ चुका है। MP NHM CHO जो रिसेंट आप लोग ने यहाँ पे एग्जाम दिया, इंफॉर्मेशन पोर्टल पे यहाँ पे आ चुकी है। ऑफिशियल वेबसाइट पे जानकारी आप लोगों को इसमें यहाँ पे दी जा रही। जो इन्फॉर्मेशन इसमें यहाँ पे जो आई है वो CHOICE FILLING को लेकर यहाँ पे रहेगी। CHOICE FILLING की जानकारी एमपी ऑनलाइन के पोर्टल पे बिल्कुल ऑफिशियली आपको इसमें यहाँ पे बता दी गई कि कौन सी डेट को आपको जो है CHOICE FILLING करनी है, कौन से कैंडिडेट्स को CHOICE FILLING में की प्रोसेस में आप लोगों को इसमें यहाँ पे शामिल होना है। तो पूरी जानकारी वीडियो में हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं। इस वीडियो को आखिर तक देखना, इसमें कुछ यहाँ पे अदर इन्फॉर्मेशन भी है, वो भी हम लोग इसमें यहाँ पे कवर करेंगे। सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है। और देखिए अब काफ़ी समय बाद ये अपडेट जो है MP CHO का CHOICE FILLING का यहाँ पे आया हुआ है। आगे की कोई भी जानकारी ए टू जेड आपसे कोई भी इन्फॉर्मेशन ना छूटे। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जब इन्फॉर्मेशन जब यहाँ पे निकल जाती है तब यहाँ पे काफ़ी यहाँ पे दुख होता है। तो इससे बढ़िया चैनल से जुड़े रहें, सब्सक्राइब कर लीजिए, इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक करें, इसी तरीके से सभी अपडेट्स आगे भी पाते जाएँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने अपडेट को, बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो सबसे पहले गूगल पर जाके हम लोग जो है एम पी ऑनलाइन आई फॉर्म ये टाइप करेंगे और तो दोस्तों यहाँ पे MP online I form simply हमको यहाँ पे टाइप टाइप करना होगा। आप लोग भी जो है इन स्टेप्स को फॉलो करना। पहले आप लोग वीडियो देख लें, सभी जानकारी ऑफिशियल है, आप लोग भी इसको बाद में चेक कर लेना, ठीक है। आई फॉर्म एम पी ऑनलाइन ये हमको यहाँ पे लिंक मिल जाएगी। देखिए जैसे इस पर मैंने यहाँ पे क्लिक किया, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो गई। यहाँ पे क्रॉस का साइन दिया गया है, या फिर आप चाहें तो नीचे आपको एक व्यू ऑल नोटिफिकेशन, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा लिखा है व्यू ऑल नोटिफिकेशन, डायरेक्टली इस पे भी आप लोग यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो पेज आपका यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो देखिए ये नोटिफिकेशन वाला पेज है और CHOICE FILLING की जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे जो आई है, नीचे आपको आना है जो NHM का सेक्शन है। तो देखिए नेशनल हेल्थ मिशन NHM का सेक्शन है। नीचे हम लोग यहाँ पे आएंगे, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की जो जानकारी आपको यहाँ पे दी गई, तो आप ध्यान दीजिएगा, recruitment for community health officer CHO and, तो ये सीएचओ की इन्फॉर्मेशन सभी आपको यहीं पे मिलेगी। सबसे नीचे आपको यहाँ पे आना है, इसको मैं थोड़ा जूम करता हूँ। देखिए CHOICE FILLING की जो जानकारी आई है, लिखा हुआ है choice filling for CCH post will be made live by twenty fifth of July 2024। तो दोस्तों CHOICE FILLING कैंडिडेट्स को करनी होगी और इसकी जो डेट है आपको बता दी गई 25 जुलाई, 25/7/2024, ठीक है। इस डेट से आप लोग अपनी CHOICE FILLING आप लोग यहाँ पे शुरू करेंगे। और जैसे कि आपको मालूम भी है कि CHOICE FILLING करने के लिए सिर्फ चार ही दिन आपको मिलते हैं, तो 25 तारीख को लिंक एक्टिव यहाँ पे कर दी जाएगी और चार दिन यदि हम लोग यहाँ पे इससे कैलकुलेट करेंगे तो आपकी CHOICE FILLING की जो प्रोसेस है 29 जुलाई, ठीक है, 29 जुलाई तक AVAILABLE रहेगी। ये लिंक आप लोगों की एक्टिवेट एमपी ऑनलाइन के पोर्टल पे आपकी यहाँ पे रहेगी। कोई भी घबराने वाली बात नहीं है, सभी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। और जब लिंक एक्टिव हो जाएगी और जब लिंक जो है डीएक्टिव यानी कि लास्ट डेट आएगी तो उसकी जानकारी भी मैं आपको यहाँ पे आगे प्रोवाइड कराऊंगा। तो अभी जो इन्फॉर्मेशन आई है कि आपको CHOICE FILLING करनी है और पच्चीस जुलाई ये इसकी स्टार्टिंग डेट है। और देखिए कौन से कैंडिडेट के लिए करनी है, तो इसमें सीसीएच पोस्ट वाले जो कैंडिडेट हैं, ध्यान दीजिएगा सिर्फ वही कैंडिडेट्स के बारे में बोला गया है, सीसीएच वाले सर्टिफिकेट यानी कि सर्टिफिकेट ही सर्टिफिकेट इन कम्युनिटी हेल्थ। तो इस पोस्ट से यदि आप लोगों ने फॉर्म को अप्लाई किया है तो आपकी CHOICE FILLING 25 जुलाई से स्टार्ट हो जाएगी। और इस चीज़ को यदि आपको चेक करना है तो आप लोग अपना admit card पे अप्लाइड पोस्ट चेक कर लेना, तो admit card ओपन कर लें तो उसमें जानकारी मिल जाएगी। और एप्लीकेशन फॉर्म यदि आपके पास रखा है, ठीक है, तो उसमें भी आपको जानकारी मिल जाएगी कि किस पोस्ट से आप लोग ने अप्लाई किया है, सीसीएच वाली पोस्ट से अप्लाई किया है या फिर आप लोगों ने सीएचओ वाली पोस्ट से अप्लाई किया है। लेकिन अभी जो जानकारी आई है वो सिर्फ सीसीएच वाले कैंडिडेट्स के लिए इसमें आप लोगों के लिए यहाँ पे रहेगी।
अब काफ़ी कैंडिडेट्स यहाँ पे ऐसे भी होंगे जिनको ये डाउट हो रहा होगा कि ये सीसीएच और सीएचओ का मैटर यहाँ पे क्या है, क्यों यहाँ पे मैं ऐसा बोल रहा हूँ कि दो अलग अलग पोस्ट थी सीसीएच की और सीएचओ की। तो शुरुआत में भी मैंने आपको बोला था कि ऑलमोस्ट 60 टू 70 परसेंट यहाँ पे जो फॉर्म यहाँ पे जो फिलअप हुए हैं वो गलत यहाँ पे फॉर्म यहाँ पे फिलअप हुए हैं। दोनों की क्वालिफिकेशन इसमें यहाँ पे अलग अलग हैं, ठीक है, दोनों की योग्यता इसमें यहाँ पे अलग अलग है। और मैंने आपको बोला था कि आप लोग एग्ज़ाम तो दे देंगे, लेकिन जब डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन आएगा तो जो क्वालिफिकेशन है वो आपके पास होने चाहिए, तभी then जो है आपको फाइनली इसमें आगे प्रोसेस जो आपकी पोस्टिंग की आएगी, आपकी ज्वाइनिंग की आएगी, फिर आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलेगी। तो दोनों की योग्यता मैं आपको फिर से समझा देता हूँ। देखिए सी सी एच और सी एच ओ, तो सी सी एच वाली जो पोस्ट थी इसमें आप लोगों से किसी भी तरीके का सी सी एच का सर्टिफिकेट कोर्स नहीं मांगा गया था, ठीक है, कोई भी सर्टिफिकेट कोर्स की इसमें ज़रूरत नहीं थी। सिंपल जो भी कैंडिडेट्स इसमें बीएससी नर्सिंग है, जीएनएम का डिप्लोमा है, पोस्ट बेसिक बीएससी है, ठीक है, और जो बीएएमएस वाले हमारे जो डॉक्टर्स हैं यानी कि आयुर्वेद डॉक्टर, सिर्फ इसमें आप लोगों से यही क्वालिफिकेशन मांगी गई थी, कोई भी इसमें अदर आपसे योग्यता नहीं मांगी गई। अब बात कर लेते हैं सीएचओ वाली पोस्ट की। तो सी एच ओ वाली पोस्ट थी तो इसमें आप लोगों से सीसीएच का सर्टिफिकेट कोर्स, ठीक है, सीसीएच का सर्टिफिकेट कोर्स सर्टिफिकेट इसमें आप लोगों से यहाँ पे मांगा गया था। और काफ़ी कैंडिडेट्स को मैंने पहले भी बोला था और अभी भी यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ, इसमें जो सिर्फ क्वालिफिकेशन थी बीएससी वाली थी, बीएससी प्लस सीसीएच, ठीक है, और दूसरी जो थी यहाँ पे पोस्ट बेसिक प्लस सीसीएच, तो सिर्फ यही कैंडिडेट्स जो हैं इस वाली पोस्ट के लिए यहाँ पे पात्र थे। तो काफ़ी कैंडिडेट्स ने क्या मिसमैच कर दिया, सीएचओ वाली से सीसीएच वाली को अप्लाई कर दिया और सीसीएच वाली को सीएचओ वाली से अप्लाई कर दिया, और काफ़ी ने तो दोनों पोस्ट से भी यहाँ पे अप्लाई कर दिया था। तो ये पूरा जो मैंने आपको पुरानी इन्फॉर्मेशन है अब ये मैंने आपको यहाँ पे इसमें बताई। तो इसमें जो इन्फॉर्मेशन आई है सीसीएच वाली है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा सीसीएच वाली है, सिर्फ इसमें यही कैंडिडेट जो है आप लोग अपनी CHOICE FILLING करेंगे, इसमें सीसीएच का सर्टिफिकेट कोर्स आपसे इसमें यहाँ पे नहीं आ, आ, मांगा जाएगा। तो ये तो थी यहाँ तक इन्फॉर्मेशन। अब नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन आप लोग यहाँ पे सुनिएगा। अब काफ़ी कैंडिडेट्स बोलेंगे कि सीएचओ वाले कैंडिडेट्स की CHOICE FILLING यहाँ पे कब जारी होंगी। तो देखिए, यदि उनको आ, बोलना होता, ठीक है, तो वो इसी में मेंशन कर देते C C H and C H O, लेकिन उन्होंने ऐसा यहाँ पे नहीं किया। तो I think मेरे हिसाब से ऐसा मेरा यहाँ पे मानना है कि सीएचओ वाले जो कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने इस पोस्ट से अप्लाई किया आपकी CHOICE FILLING शायद इनके बाद आपको देखने को मिले। और अभी वैसे देखिए टाइम भी है, अभी 25 जुलाई आने में टाइम है, हो सकता है कि सी एच ओ वाली भी जो है इसी में जो है आप लोगों को ऐड कर दी जाए और इसको करेक्शन कर दिया जाए, C C H and C H O इस तरीके से यहाँ पे लिख दिया जाए, तो वो बात की बात है और ये पॉसिबिलिटी भी है। तो आगे देखते हैं। फिलहाल तो जो इन्फॉर्मेशन सी सी एच के लिए, तो सिर्फ सी सी एच वालों को ही CHOICE FILLING इसमें आपको करनी है और जो सी एच ओ वाले हैं वो अभी आप लोग यहाँ पे थोड़ा वेट करें। और यदि देखिए उनसे गलती हुई है, यदि उन्होंने, ऐसा भी हो सकता है कि सी सी एच उन्होंने इसमें यहाँ पे सी सी एच के साथ सी एच ओ लिखना यहाँ पे भूल गए हो, तो ऐसा भी यहाँ पे हो सकता है। तो जब कभी भी ऑप्शन इनेबल होगा हमको सारी जानकारी साफ-साफ मिल जाएगी, हम लोग डिटेल डाल के चेक भी कर लेंगे। अब सवाल ये उठता है कि कौन से कैंडिडेट्स को CHOICE FILLING करनी होगी, ठीक है। तो सी सी एच वाले जितने भी कैंडिडेट्स हैं जिनकी लिंक जो एक्टिव होगी 25 जुलाई को, तो सी सी एच वाले कैंडिडेट्स देखिए अभी तक आप लोगों की अभी कॉमन मेरिट लिस्ट अभी तक जारी नहीं हुई, कॉमन मेरिट लिस्ट अभी आपकी नहीं आई है। और अभी देखिए, अ, 19 जुलाई आज यहाँ पे डेट यहाँ पे हो गई, 19 जुलाई 2024 आज यहाँ पे जो है डेट है और 25 जुलाई से आपकी CHOICE FILLING शुरू है। तो I think, अ, 19 से 25 तारीख के बीच में आप लोगों की, अ, कॉमन मेरिट लिस्ट यहाँ पे जारी कर दी जाए और उस कॉमन मेरिट लिस्ट में आप लोगों के नाम होंगे और आपके नाम यदि उस लिस्ट में शामिल होंगे तो उन्हीं कैंडिडेट्स को CHOICE FILLING करनी होगी और आप लोग अपनी CHOICE FILLING के प्रोसेस को कंप्लीट करेंगे। और आप सभी को बताना चाहता हूँ, रिसेंटली अभी जो CHOICE FILLING की प्रोसेस हुई है, चाहे ऑप्थेल्मिक, अ, असिस्टेंट वाली पोस्ट हो, चाहे, अ, रिहेबिलेशन वर्कर वाली आपकी पोस्ट हो, चाहे, अ, डीपीएम, डीसीएम और डीएएम, ठीक है, ये वाली पोस्ट हो, सबसे पहले इनकी, अ, कॉमन मेरिट लिस्ट जारी हुई। कैंडिडेट्स ने अपना उसमें नाम देखा, यदि उसमें नाम था तो उनको CHOICE FILLING के लिए बोला गया। तो यही फॉलो इसमें भी होगा। CHOICE FILLING के लिए आप लोगों को अलग से result इसमें आप पे नहीं आएगा, कॉमन मेरिट लिस्ट आपकी इसमें आप पे जारी होगी, उसमें आप लोगों का नाम होगा, ठीक है, और उसी में आपके मार्क्स भी बताए जाएँगे, उसमें आपकी रैंक भी बताई जाएगी, आपकी कैटेगरी की जानकारी भी दी जाएगी, सभी चीज़ें बिल्कुल जो है, आ, क्लियर कर दी जाएँगी। और देखिए कॉमन मेरिट लिस्ट जो आपकी जारी होंगी उसमें ए टू जेड, ठीक है, ए टू जेड सभी कैंडिडेट्स के नाम उसमें यहाँ पे शामिल नहीं होंगे। ऐसा मैं यहाँ पे क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अभी जो लिस्ट आई है ophthalmic assistant, rehabilitation worker, DPM, DCM, DAM की, तो उनमें सभी कैंडिडेट्स के नाम नहीं थे। अ, जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स के ऊपर जो है मार्क्स यहाँ पे लेकर आए थे, ठीक है, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स हैं सभी कैटेगरीज के, चाहे अनरिजर्व हो, चाहे एससी हो, चाहे एसटी हो, चाहे ओबीसी हो, ईडब्ल्यूएस हो, सभी कैटेगरी के लिए, अ, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स हैं, यानी कि कम से कम उतने अंक आपको लेकर आने ही थे एग्जाम के रेस में बने रहने के लिए। तो यदि आप लोगों के मार्क्स उससे ज़्यादा आएँगे तभी आपका नाम कॉमन मेरिट लिस्ट में आप पे शामिल किया जाएगा। अब मान के चलते हैं कि आपके मार्क्स 25 आ रहे हैं, ठीक है, अ, आपके मार्क्स यहाँ पे, अ, बाईस आ रहे हैं, बीस आ रहे हैं, तो आपके नाम जो है लिस्ट में यहाँ पे नहीं आएंगे। ऐसा यहाँ पे मैं बिल्कुल कंफर्म आपको श्योरिटी के साथ बोल सकता हूँ। जो अभी रिसेंट यहाँ पे जो लिस्ट आई है इनमें आप लोग सारी जानकारी आप लोग भी चेक कर सकते हैं और यही यहाँ पे जो है देखने को मिला और आगे भी यही जो है फॉलो यहाँ पे किया जाएगा। तो अभी हम सभी लोग जो है कॉमन मेरिट लिस्ट का इंतज़ार कर लेते हैं और ये भी देखते हैं कि कॉमन मेरिट लिस्ट क्या अलग-अलग निकाली जा रही है सीसीएच की और या फिर सीएचओ की, या फिर दोनों को सीसीएच और सीएचओ दोनों को एक ही लिस्ट में यहाँ पे शामिल किया जा रहा। ठीक है, तो ये आगे देखने वाली बात यहाँ पे रहेगी और ये हम लोग पोर्टल पे ज़रूर इसमें यहाँ पे चेक करेंगे। अब देखिए 25 तारीख से CHOICE FILLING है और अब जो नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन है दोनों कैंडिडेट्स के लिए रहेंगी, सीसीएच के लिए भी रहेगी और यहाँ पे सीएचओ वाले कैंडिडेट्स के लिए भी रहेगी। देखिए जब कभी भी आपकी CHOICE FILLING शुरू होगी, चाहे सीसीएच हो चाहे सीएचओ हो, आप लोग अपनी CHOICE FILLING तभी कर पाएंगे जब आपके पास USERNAME, ठीक है, USERNAME और PASSWORD आपके पास होगा। बिना USERNAME और बिना PASSWORD के आप लोग अपनी CHOICE FILLING नहीं कर सकते हैं। और USERNAME और PASSWORD होना ये आपका कंपलसरी है। यदि आपका फॉर्म फिलअप हुआ है, आप लोगों ने एग्ज़ाम दिया है, आप लोगों ने admit card डाउनलोड किया है, सिंपली मैं कहूँ ऑनलाइन लिखित परीक्षा दी है, तो आपका USERNAME और PASSWORD ज़रूर होगा। आ, हो सकता है ये दुकानदार ने बनाया हो और हो सकता है आप लोगों ने फॉर्म फिलअप करते समय ये क्रिएट किया हो, तो इसका पता करना आपको यहाँ पर ज़रूरी है। बिना इसके आप लोग अपनी CHOICE FILLING नहीं कर पाएंगे। तो इसकी जानकारी ये मैं आपको यहाँ पे क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि हर बड़ी में जब कभी अभी आपकी CHOICE FILLING स्टार्ट होगी, ठीक है, चाहे सी सी एच हो चाहे सी एच ओ, जब कभी भी आपकी CHOICE FILLING स्टार्ट होगी आप लोग गलत डिटेल डालेंगे, ठीक है, USERNAME और PASSWORD, और ये 90 टू 95% कैंडिडेट्स के साथ यहाँ पे ऐसा यहाँ पे हो रहा है, गलत डिटेल डाल रहे हैं, कुछ भी जानकारी डाल देना है, USERNAME और PASSWORD, और जो है अकाउंट क्या हो रहा है, अकाउंट जो है ब्लॉक यहाँ पे हो रहा है, ठीक है, और अकाउंट यहाँ पे ब्लॉक हो रहा है तो फिर जो है कोई भी आप लोगों को अनब्लॉक यहाँ पे नहीं कर सकता है, यानी कि कोई भी आपका अकाउंट ओपन नहीं कर सकता है। और फिर चार ही दिन का समय मिलता है आपकी CHOICE FILLING में, और चार दिन यूं ही आपके यहाँ पे निकल जाएंगे और आप लोगों को CHOICE FILLING आपकी यहाँ पे नहीं हो पाएंगी। तो सही जानकारी आप लोग USERNAME और PASSWORD आप लोग दर्ज करना, तभी आप लोगों की CHOICE FILLING का ऑप्शन आपका ओपन होगा, वरना अकाउंट ब्लॉक हो गया तो कोई भी आप लोगों को मदद नहीं कर पाएगा, कोई भी किसी भी तरीके की हेल्प आपको नहीं मिल पाएगी। टेक्निकल हेल्पलाइन नंबर में भी आप लोग संपर्क करते रह जाएंगे, फ़ोन भी वो आप लोगों के यहाँ पे नहीं उठाएंगे, क्योंकि सभी कैंडिडेट्स इसको लेकर वहाँ पे उनसे बात करेंगे। तो ये यूजुअली देखने को मिला है अभी रिसेंट यहाँ पे जो CHOICE FILLING के अपडेट्स आए हैं, तो आपको इस चीज़ को लेकर पहले से सतर्क आपको रहना है। और यदि आपको USERNAME और PASSWORD, ठीक है, ये एग्जैक्टली आप लोगों का क्या है, तो ये आप लोगों को इसका मैंने एक डिटेल्ड वीडियो कवर किया है, डिटेल्ड वीडियो मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है।
तो डिटेल्ड वीडियो यदि आपको चाहिए तो आप लोग चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स है तो उसमें लिंक मैंने आपको प्रोवाइड करा दी, और वहाँ पे आपको लिंक नहीं मिल पा रही है तो चैनल का जो व्हाट्सअप नंबर है seven four one double five four three six five nine, तो व्हाट्सअप पे आप लोग मुझे मैसेज कर देना, तो वो मैं आपको लिंक आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। USERNAME और PASSWORD आपको कैसे फाइंड आउट करना है उस वीडियो को पूरा देखना, आधा नहीं देखना, क्योंकि आधा देखेंगे तो देन उसी डिटेल्स की मदद से आप लोग ओपन करेंगे तो आपका अकाउंट ब्लॉक हो जाएगा। पूरा देखना ए टू जेड आखिर तक, तभी आप लोग ट्राई करना USERNAME और PASSWORD को फाइंड आउट करने में। और आई थिंक USERNAME और PASSWORD ये जो चीज़ है पहले से आपको तैयार करके रखना चाहिए। जब कभी भी CHOICE FILLING का अपडेट आए तो कोई भी किसी भी तरीके की जल्दबाजी ना हो और ईजिली तरीके से आप लोग अपनी CHOICE FILLING कर पाएंगे। और CHOICE FILLING में देखिए कोई भारी भरकम काम इसमें आप पे नहीं है, ठीक है। CHOICE FILLING में ज़िले, ठीक है, ज़िले ज़िलों की आपको प्रेफरेंस आपको देनी है। जितने भी ज़िले आपको नज़र आएंगे उसमें जहाँ पे CHO की पोस्ट खाली है, चाहे CCH की पोस्ट हो चाहे CHO की पोस्ट हो, तो आप लोगों को प्रेफरेंस देनी है आपकी मनपसंद जगह कि आपको कौन सा देना है, जैसे कि इंदौर, भोपाल, ग्वालियर, ठीक है, जबलपुर, रीवा, तो आपको अपनी प्रेफरेंस देनी है। तो जो भी आपको बेस्ट लगे आप लोग चुनें और उनकी प्राथमिकता दें। फिर ऐसा ना हो कि आपको रीवा पहले नंबर पे रखना था, ठीक है, ग्वालियर को दूसरे नंबर पर रखना था, जबलपुर को तीसरे नंबर पर रखना था, तो एक ही बार चांस मिलता है इसमें, ठीक है, एक ही बार चांस मिलेगा आपको। यदि आपकी एक बार CHOICE FILLING कंप्लीट हो गई तो देन आप लोगों को इसमें ना तो करेक्शन हो पाएगा CHOICE FILLING में और ना ही इसमें किसी भी तरीके का आप लोग संशोधन इसमें आप लोग कर पाएंगे। तो दोस्तों ये कुछ छोटी छोटी चीज़ों का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है और इसमें कोई भी घबराना आपको यहाँ पे इसमें नहीं है, ठीक है। सभी चीज़ें सामने आपकी यहाँ पे कुछ समय में क्लियर हो जाएंगी और पोर्टल पे भी लिस्ट आएंगी और अपडेट्स आपको यहाँ पे रेगुलर हमारे चैनल के थ्रू भी आपको इसमें यहाँ पे मिलते जाएंगे। और यदि आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी मिले तो वीडियो को लाइक करना और अपने सभी फ्रेंड्स लोगों को क्या करना है, इस वीडियो को शेयर भी कर देना है, शेयर ज़रूर करना और सभी को ये मालूम चले ये इस तरीके से इन्फॉर्मेशन आप लोगों की रहने वाली है। जो भी मैंने छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन आपको जानकारी दी है, आ, कुछ सावधानियां बरतने को भी मैंने आपको बोला है, तो आप लोगों को इन चीज़ों का ध्यान रखना है। अपने व्हाट्सएप के जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं, जितने भी आपके ग्रुप्स हैं, सभी में वीडियो को शेयर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब भी करना, जिससे आगे की कोई भी जानकारी आपसे ना छूटे। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। तो मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.